नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं प्रभु की निवास स्थली, भक्तों का हृदय। लोभ न छोभ न राग न द्रोहा बाय डॉक्टर श्री रामकिंकर जी महाराज। श्री राम शरणम मम। प्रथम प्रवचन। काम कोह मद मान न मोहा, लोभ न छोभ न राग न द्रोहा। जिनके कपट दंभ नहीं माया, तिनके हृदय बसहु रघुराया। भगवान श्री रामभद्र की महती अनुकंपा से इस वर्ष पुनः यह सुअवसर मिला है कि हम सब इस पवित्र प्रांगण में एकत्रित होकर भगवत चरित्र का आनंद ले सकें। हमारे स्नेहास्पद श्री रमणलाल जी बिन्नानी ने प्रवचन सत्र के संदर्भ में एक अनोखी गणना बताई कि पिलानी में आठ वर्ष हुए हैं, दिल्ली में सोलह तथा कलकत्ता में बत्तीस वर्ष। सचमुच ये अंक ऐसे लगते हैं कि जैसे एक दूसरे से जुड़े हुए हों। यद्यपि लगता तो है कि पिलानी का अंक छोटा है, पर यूँ कह लीजिए कि मूल तो संक्षिप्त ही होता है। यह प्रभु की ही अनुकंपा है कि यह लाभ हमें इतने वर्षों से अनवरत मिल रहा है और इसके पीछे प्रभु ने जिन्हें निमित्त बनाया है, वे हैं हमारे बिरला दंपति श्री बसंत कुमार जी बिरला तथा सौजन्यमयी श्रीमती सरला जी बिरला। वे इसके उपयुक्त पात्र हैं। उनकी श्रद्धा, उनकी भावना और उनकी सेवा वृत्ति सराहनीय है। आइए अब प्रस्तुत प्रसंग पर एक दृष्टि डालें। महर्षि वाल्मीकि से प्रभु ने जब यह प्रश्न किया कि मैं कहाँ रहूँ, तो उसके उत्तर में महर्षि ने चौदह प्रकार के भक्तों के हृदय को प्रभु के निवास स्थान के रूप में बताया। अभी आपके समक्ष जो पंक्तियाँ पढ़ी गईं, वे पिछले वर्ष से ही प्रारंभ हुई थी, पर पूरी नहीं हो पाई। मैं जब उन पूरी पंक्तियों पर ध्यान देता हूँ तो ऐसा लगता है कि इस प्रसंग में न जाने कितने वर्ष लग जाएंगे। आज अभी थोड़ी देर पहले सौजन्यमयी श्रीमती सरला जी बिरला ने कहा कि प्रसंग पूर्ण करने की कोई जल्दी नहीं है, तो भाई मैं तो स्वयं भी धीमी गति से चलने का अभ्यस्त हूँ और जब जजमान भी उसी मत का हो तो यदि विलंब हो भी तो मुझे विश्वास है कि आप लोगों को प्रसन्नता की ही अनुभूति होगी। ये जो दो पंक्तियाँ हैं वे वर्णित चौदह स्थानों में सबसे संक्षिप्त हैं, किंतु इन दो पंक्तियों में जो बातें कही गई हैं, जब उन पर दृष्टि जाती है तो ऐसा लगने लगता है कि संसार में क्या कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है जिसके अंतःकरण में इन विकारों में से कोई विकार न हो। महर्षि वाल्मीकि कहते हैं कि जिनके हृदय में काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, राग, क्षोभ आदि की वृत्तियों का अभाव है, आप उनके हृदय में निवास कीजिए। यद्यपि गणना में ये अंक बड़े संक्षिप्त से हैं, किंतु कठिनाई का अनुभव तो तब होता है कि जब इस पर दृष्टि जाती है कि इन दोषों का जो निराकरण है, क्या वह संभव है, और यदि संभव है तो उसका उपाय क्या है। गोस्वामी जी ने इस संदर्भ में रामचरितमानस में अनेक अनोखे संकेत सूत्र दिए हैं। आइए संक्षेप में उन पर दृष्टि डालने की चेष्टा करें। तुलसीदास जी ने एक पंक्ति लिखी है जिसमें उन्होंने यह बताया है कि ब्रह्मा ने जिस सृष्टि का निर्माण किया है वह गुण तथा दोषों के मिश्रण से बनी है। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। सानने का तात्पर्य होता है कि जब दो वस्तुओं को मिलाकर इस रूप में परिवर्तित कर दिया जाए कि उन दोनों को अलग-अलग करना कठिन हो जाए, क्या असंभव जैसा हो जाए। किंतु प्रश्न यह है कि जब सृष्टि गुण तथा दोष के मिश्रण से बनी है तो फिर व्यक्ति दोष और गुण को अलग कर ले, क्या यह संभव है? रामचरितमानस में इस संदर्भ में एक और भी सूत्र दिया गया है। भगवान श्री राघवेंद्र उपवन में बैठे हुए हैं और उनसे मिलने के लिए सनक, सनंदन, सनातन तथा सनत कुमार आते हैं। प्रभु ने उठकर उन्हें साष्टांग प्रणाम किया तथा बैठने के लिए अपना पीताम्बर बिछा दिया और उस पीताम्बर पर चारों महात्मा बैठ गए। उन महात्माओं ने प्रभु की स्तुति की और प्रभु से याचना करते हुए प्रसन्नतापूर्वक वहां से प्रस्थान किया। इनके चले जाने के पश्चात श्री भरत के अंतःकरण में एक जिज्ञासा हुई जो सर्वथा स्वाभाविक थी, क्योंकि भगवान श्री राम ने इन महापुरुषों के स्वागत में स्वयं अपने ओढ़ने का पीताम्बर बिछा दिया, उनके चरणों में साष्टांग प्रणाम किया। वस्तुतः यह दृश्य तो सर्वथा अनूठा था। श्री भरत के अंतःकरण में यह जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि जिन संतों के प्रति प्रभु के अंतःकरण में इतना समादर है, उनमें कितने सद्गुण होंगे तथा कितनी विशेषताएं होंगी। इसीलिए प्रभु के श्रीमुख से ही संतों के लक्षण सुनने की जिज्ञासा श्री भरत के अंतःकरण में उत्पन्न हुई। साथ ही साथ वे यह भी चाहते थे कि असंत जनों के जो लक्षण हैं उनका भी परिचय प्राप्त हो, पर स्वभाव से ही श्री भरत अत्यंत संकोची हैं। अतः उन्होंने श्री हनुमान जी की ओर देखा, मानो संकेत यह था कि आप ही मेरी ओर से प्रभु से निवेदन करें। हनुमान जी ने प्रभु के चरणों में नमन करते हुए कहा, नाथ भरत कछु पूछन चहही, प्रश्न करत मन सकुचत अहही। प्रभु श्री भरत आपसे कुछ पूछना चाहते हैं, पर प्रश्न करते हुए उन्हें कुछ संकोच लग रहा है। और तब प्रभु ने एक ही वाक्य में श्री हनुमान जी की और श्री भरत जी की बड़ी अनोखी प्रशंसा करते हुए कहा, तुम जानहु कपि मोर सुभाऊ, भरत ही मोहि कछु अंतर काऊ।
हनुमान, तुम तो मेरा स्वभाव जानते हो। वस्तुतः भगवान राम जब किसी की सबसे अधिक प्रशंसा करते हैं तो यही शब्द कहते हैं, मानो उसके लिए यही सबसे बड़ा प्रमाण पत्र है। वस्तुतः प्रभु के स्वभाव को जान लेना ही सबसे बड़ी उपलब्धि है। इस संदर्भ में मेरा ध्यान बालकांड के एक प्रसंग की ओर चला जाता है। धनुर्भंग के पश्चात जनकपुर से पत्र लेकर दूत अयोध्या आए। उन दूतों के पास दो पत्र थे। एक पत्र वह था जिसे महाराज श्री दशरथ के नाम महाराज श्री जनक ने लिखा था, तथा दूसरा पत्र वह था जिसे श्री राम ने लिखकर अपने पिताश्री के नाम भेजा था। महाराज श्री दशरथ ने सुना तो वे भाव विह्वल हो गए। बड़े प्रेम से उन्होंने दूतों को बुलाकर अपने पास बैठाया और जब उन्होंने उनसे प्रश्न किया तो दूत आश्चर्यचकित हो गए, क्योंकि जो उनके प्रश्न थे वे सर्वथा अनोखे थे। उन प्रश्नों में एक ओर तो वात्सल्य की पराकाष्ठा है तथा दूसरी ओर उनमें साधना का भी सर्वोत्कृष्ट क्रम है। उनका प्रश्न था, भैया कहु कुशल दऊ बारे। भैया का अभिप्राय है कि दूत संबंध का पत्र लेकर आए हुए हैं, इसीलिए मानो महाराज श्री दशरथ ने कहा कि चलो आज हमारे और तुम्हारे बीच में भी भ्रातृत्व का संबंध स्थापित हो गया। और फिर प्रश्न किया, कुशल दो बारे, अर्थात क्या मेरे दोनों नन्हे पुत्र कुशल पूर्वक हैं? दूत आश्चर्य से देखने लगे। जिस पत्र में यह लिखा हुआ हो कि शंकर के प्रख्यात धनुष को श्री राम ने तोड़ दिया है, उसको पढ़ने के बाद भी यह कहना कि मेरे नन्हे बालक, तब दूत सोचने लगे कि श्री राम तो महान हैं, पर इनकी वात्सल्य भरी दृष्टि इतनी बड़ी है कि इन्हें श्री राम महान के स्थान पर लघु प्रतीत हो रहे हैं। यह इनकी विलक्षणता है। वस्तुतः ईश्वर तो महान है, पर प्रेमी जब अपने प्रेम के द्वारा, अपने वात्सल्य के द्वारा उन पर दृष्टि डालता है तो उसे ऐसा लगता है कि प्रभु तो बहुत छोटे हैं। महाराज श्री दशरथ का प्रश्न और भी चौंकाने वाला यह था कि वे कुशलपूर्वक हैं कि नहीं। दूतों ने उस प्रश्न का पूरा आनंद लिया। उन्हें लगा कि आज तक तो केवल जीव की कुशलता पूछी जाती थी, पर ईश्वर कुशल से है कि नहीं, यह प्रश्न आज पहली बार सुनने को मिल रहा है। प्रश्न इतने में ही कहाँ रुका, अपितु आगे बढ़ता ही चला गया। उन्होंने आगे पूछा कि आप लोगों ने उन्हें देखा है, और देखा ही नहीं वरन अपनी आँखों से देखा है, और अपनी आँखों से भी अच्छी प्रकार देखा है। उनके शब्द यही हैं, भैया कहु कुशल दो बारे, तुम्हनी के निज नयन निहारे। सचमुच प्रश्न तो बड़ा विचित्र सा लगता है, पर अगर गहराई से विचार करके देखें तो यह बड़ा सार्थक प्रश्न था तथा उनके भक्ति का सर्वस्व छिपा हुआ था।
ईश्वर को देखना और अपनी आँखों से देखना, इसमें अंतर है। जब आप चित्र में देखते हैं कि यह श्री राम का चित्र है अथवा श्री कृष्ण का चित्र है, उस समय वह चित्र आप चित्रकार की दृष्टि से देखते हैं और चित्रकार की दृष्टि में भगवान श्री राम अथवा श्री कृष्ण का जो चित्र है उसे देखने के पश्चात अपने अंतःकरण में यह उत्कंठा आना स्वाभाविक है कि जिसे हम चित्रकार की आँखों से देख रहे हैं उसे अपनी आँखों से भी देखें। जब आप श्री राम के रूप का वर्णन सुनते हैं तब भी आपके सामने एक मानस चित्र आता है और तब भी यह लालसा स्वाभाविक रूप से होती है कि जिसे हमने वक्ता की आँखों से देखा उसको हम अपनी आँखों से भी देखें। और अपनी आँखों से देखने के बाद भी जो दूसरा प्रश्न जुड़ा हुआ था महाराज दशरथ का कि आप लोगों ने अपनी आँखों से देखा तो भली प्रकार देखा कि नहीं, यह बड़े महत्व का प्रश्न है। और सचमुच देखना एक बात है तथा भली प्रकार देखना दूसरी। भगवान राम को तो रावण ने भी देखा, कुंभकर्ण तथा अन्य राक्षसों ने भी देखा था और उन्होंने भी अपनी ही आँखों से देखा था। पर प्रश्न यह है कि क्या सचमुच उन्होंने भली प्रकार से देखा था? इसे यूँ कह लीजिए कि वस्तुतः महाराज श्री दशरथ का जो प्रश्न है वह वात्सल्य के साथ साथ साधना के एक दिव्य क्रम का परिचायक है, जिसमें यह बताया गया है कि हमें श्री राम को देखना है, अपनी आँखों से देखना है तथा भली प्रकार देखना है। परंतु महाराज श्री दशरथ इतने से ही संतुष्ट नहीं हैं। उन्होंने फिर पूछा कि तुमने देखा भर है कि पहचानते भी हो? अगर विचार करके देखें तो यह ईश्वर के सन्निकट पहुँचने का एक क्रम है। मानो पहले हम शास्त्र या संत रूपी व्याख्याकार एवं चित्रकार की आँखों से देखें और फिर उसको अपनी आँखों से देखने की उत्कंठा हमारे अंतःकरण में जागृत हो। इसी क्रम का संकेत पुष्प वाटिका प्रसंग में मिलता है। जिस सखी ने श्री राम को देखा, दूसरी सखियों ने जब उनसे पूछ दिया कैसे हैं, तो उस सखी ने केवल दो पंक्तियों में ही वर्णन समाप्त कर दिया। देखन बाग कुंवर दुई आए, बस किशोर सब भांति सुहाए। श्याम गौर किमि कहु बखानी, गिरा अनयन नयन बिनु बानी। सुनकर के आश्चर्य हुआ कि सखी ने संक्षेप क्यों किया, किंतु मानो सखी का तात्पर्य यह था कि जैसे मैंने अपनी आँखों से देखा वैसे ही आप लोग भी चलकर स्वयं अपनी आँखों से देख लें। यही साधना का क्रम है।
भली प्रकार देखने का अभिप्राय है कि किसी वस्तु को, किसी व्यक्ति को आप दूर से भी तो देख सकते हैं। आपने ध्यान से तो देखा, परंतु आपका परिचय उस व्यक्ति से नहीं हुआ। इसी प्रकार से महाराज श्री दशरथ का प्रश्न था कि आप लोग उन्हें पहचानते हैं कि नहीं। प्रश्न सुनकर दूत सोचने लगे कि उत्तर देने से ज़्यादा आनंद इस प्रश्न में है। पहले पूरा रस ले लें, फिर कुछ कहेंगे। महाराज श्री दशरथ ने देखा कि दूत के होठों में कुछ हँसी है तो उन्होंने कहा कि अगर आप लोग यह दावे से भी कहेंगे कि आपका राम और लक्ष्मण से परिचय है तो भी मैं विश्वास नहीं करूँगा। दूतों ने जिज्ञासा भरी दृष्टि से देखा, महाराज विश्वास कैसे करेंगे? तो उन्होंने कहा कि पहचानहु तुम कहु सुभाव, अगर पहचान हुई है तो उनका स्वभाव बताओ। और यही साधना में सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्रम है। देखना, अपनी आँखों से देखना, भली प्रकार देखना, पहचानना और अंत में स्वभाव जान लेना। इसका अभिप्राय है कि जब हम ईश्वर के अत्यंत निकट पहुँच जाते हैं तो उसके स्वभाव का परिचय प्राप्त हो जाता है। दूर से उसके प्रभाव का बोध होता है तथा निकट से स्वभाव का। इसीलिए महाराज श्री दशरथ ने कहा, यदि पहचानते हैं तो यही कहूँगा कि आप उनका स्वभाव बतावें। और जब दूत नहीं बोले तो महाराज श्री दशरथ एक ही प्रश्न बार बार दोहराने लगे, प्रेम बिबस पुनि पुनि कहताओ। और तब दूतों ने अपने ढंग से उसका जो उत्तर दिया वह भी उतना ही मधुर था। दूतों ने कहा, महाराज, आपने यह जो पूछा है कि अपनी आँखों से देखा कि नहीं, भली भांति देखा कि नहीं, इसका तो बस एक ही उत्तर है हमारे पास कि जब से उन्हें देखा तब से दिखाई देना ही बंद हो गया है। उन्होंने यही कहा कि देव देव देखी तब बालक दोऊ, अब न आँखितर आवत को। ईश्वर को देखने की कसौटी यही है कि आपको यदि और भी कुछ दिखाई दे रहा है तो मानो अभी ईश्वर नहीं दिखाई दिया। अगर ईश्वर दिखाई देगा तो सब दिखाई देना बंद हो जाएगा। भगवान शंकर ने इसे वेदांत की भाषा में यूँ कहा कि झूठऊ सत्य जाहि बिनु जाने, जिमि भुजंग बिनु रजु पहचाने, जही जाने जग जाई हेराई, जागे जथा सपन भ्रम जाई। वेदांत की भाषा में कहें तो ब्रह्म के साक्षात्कार के बाद सृष्टि मिथ्या प्रतीत होगी। भक्तों की भाषा में कहें तो ईश्वर ही सर्वत्र दिखाई देगा और कुछ नहीं दिखाई देगा। जब तक और कुछ दिखाई दे रहा है तब तक वस्तुतः न तो ईश्वर का साक्षात्कार हुआ, न उसमें संबंध हुआ और न ही उसके स्वभाव का ज्ञान हुआ।
भगवान शंकर कहते हैं, पार्वती, जो श्री राम के स्वभाव को जान लेगा उसे भजन छोड़कर और कुछ अच्छा ही नहीं लगेगा। उमा राम सुभाव जे जाना, ताही भजन तजी भाव न आना। मानो रामायण की भाषा में सर्वोच्च उपलब्धि तभी है कि जब हम ईश्वर के इतने निकट पहुँच जाएं कि हमें उसके स्वभाव का ठीक ठीक परिचय प्राप्त हो जाए। और यह प्रमाण पत्र रामायण में बिरले व्यक्तियों को ही प्राप्त हुआ है। प्रभु ने केवल तीन ही का नाम लिया और यह कहा कि सुनहु सखा निज कहूँ सुभाऊ, जान भुसुंडी शंभु गिर जाऊ। मेरा स्वभाव काकभुशुंडी, शंकर जी और पार्वती, बस ये तीन ही जानते हैं। हनुमान जी के जीवन में भी वही क्रम दिखाई देता है। हनुमान जी ने प्रभु को देखा, पहचाना और निकट रहकर उनके स्वभाव को वे भली भांति जानते हैं। इसीलिए प्रभु ने हनुमान जी की यह कहकर प्रशंसा नहीं की कि तुम बड़े बलवान हो या बड़े बुद्धिमान हो, अपितु यही कहा कि हनुमान तुम जानहु कपि मोर स्वभाव, तुम तो मेरा स्वभाव जानते हो। हनुमान जी गदगद हो गए। तब प्रभु ने श्री भरत जी की ओर देखकर तुरंत कहा कि हनुमान, तुम यह भी तो जानते हो कि भरत ही मोहि कछु अंतर काऊ। क्या भरत और मुझमें रंच मात्र भी कुछ अंतर है? हम दोनों तो सर्वथा अभिन्न हैं। हनुमान जी स्वभाव जानते हैं, इसीलिए अभिन्न हैं। भगवान श्री राम श्री भरत को अभिन्न बता ही रहे हैं। रामायण की भाषा में ये दोनों महान संत भक्त प्रभु से अभिन्न हैं, क्योंकि सोई जानई जही देहु जनाई, जानत तुम ही तुम हई होई जाई। प्रभु ने श्री भरत की ओर देखा और पूछा, भरत, तुम्हारे हृदय में क्या संशय आ गया है? क्या भ्रम हो गया है जिससे प्रश्न करने की इच्छा उत्पन्न हुई? मुझे तो बताओ। और तब श्री भरत ने अनूठा वाक्य कहा। उन्होंने कहा, प्रभु, नाथ न मोहि संदेह कछु, सपने हूँ शोक न मोह, केवल कृपा तुम्हारी ही कृपानंद संदोह। महाराज, मेरे जीवन में जागृत की तो बात ही क्या है, स्वप्न में भी न तो शोक है, न संदेह है और न भ्रम है। कितना आश्चर्यजनक यह वाक्य लगता है, क्योंकि पूरे रामचरितमानस में ऐसी भाषा श्री भरत के मुख से सुनने को कभी नहीं मिली। अपनी दीनता, अपनी कमी तथा अपने अवगुणों का वर्णन तो श्री भरत ने न जाने कितनी बार किया, पर यह दावा किया कि मुझमें जागृत अवस्था की बात क्या, स्वप्न में भी शोक, मोह तथा भ्रम नहीं है। यह एक सांकेतिक सूत्र है। अन्यत्र तो श्री भरत अपने अवगुणों का वर्णन करते हुए यहाँ तक कह देते हैं कि मोहि समान को पाप निवासु, जही लगी सीय राम बनवासु।
और जो श्री भरत यह कहते हैं कि मेरे समान तो संसार में कोई पापी है ही नहीं, आज जब उन्हीं श्री भरत के मुख से यह वाक्य सुनने को मिलता हो तो ऐसा लगता है कि जैसे दोनों वाक्यों में परस्पर विरोधाभास है। पर इसका रहस्य आगे चलकर श्री भरत के वाक्यों में ही प्राप्त होता है। यदि कोई श्री भरत से पूछते कि आज आपने ऐसी अनोखी बात क्यों कही, तो श्री भरत का उत्तर यही होगा कि अभी अभी प्रभु ने कहा था कि भरत तथा मुझमें कोई अंतर है ही नहीं, और जब कोई अंतर नहीं है तो फिर अगर मुझमें कोई दोष है तो वह दोष प्रभु में भी माना जाएगा, और जब प्रभु में रंच मात्र कोई दोष नहीं है तो फिर मुझमें यह कैसे हो जाएगा। यही अभिन्नता की स्थिति है। व्यक्ति के रूप में, शरीर के संदर्भ में अगर जीव अपनी ओर देखेगा तो सचमुच उसमें अनगिनत दोष दिखाई देंगे, क्योंकि सारा शरीर, मन, बुद्धि तथा अंतःकरण ये सब के सब मायिक रचना ही हैं। और भाई मायिक रचना तो गुण दोष युक्त ही होगी। इसका सीधा सा अर्थ है कि साधक जब अपनी दृष्टि से देखता है तो उसे अपने आप में दोष दिखाई देते हैं, किंतु एक स्थिति ऐसी आती है कि जब भिन्नता की भावना मिट जाती है, मानो शरीर और अंतःकरण का जो आवरण है वह दूर हो जाता है, और जब उसमें एकत्व की अनुभूति होती है तब भला किसका दोष दिखाई देगा। इसका सांकेतिक सूत्र यही है कि जब तक जीवत्व है तब तक कोई भी व्यक्ति दोषों से पूरी तरह शून्य नहीं हो सकता। इसीलिए रामायण में जीव की व्याख्या यही कहकर की गई है कि हर्ष विषाद ज्ञान अज्ञाना, जीव धर्म अहमिति अभिमाना। हर्ष विषाद ज्ञान और अज्ञान यह जीव का धर्म है। धर्म शब्द के प्रयोग करने का अभिप्राय है कि जैसे अग्नि का धर्म जलाना है, उसी प्रकार जीव जब तक जीवत्व में स्थित है तब तक उसमें ये दोष विद्यमान रहेंगे। पर इसका निराकरण करते हुए श्री भरत कहते हैं कि प्रभु, जब आप यह कहते हैं कि भरत मुझसे अभिन्न है और मैं भी उस अभिन्नता की स्थिति में होता हूँ, तो मुझे लगता ही नहीं कि मुझमें दोष है। पर इसके साथ एक वाक्य श्री भरत ने जोड़ दिया। प्रभु विनोद में पूछ सकते हैं कि चलो आज तक तो तुम भक्त थे पर अब वेदांती हो गए, क्योंकि मैंने कहा कि ठीक है, लेकिन तुमने भी यह मान लिया कि तुम में रंच मात्र भी दोष नहीं है। इसीलिए श्री भरत जी ने यह वाक्य जोड़ दिया कि महाराज, एक अभिन्नता तो वह है कि जिसे व्यक्ति ज्ञान के द्वारा प्राप्त करता है, पर मुझे जो अभिन्नता की अनुभूति हो रही है वह किसी ज्ञान या मेरे पुरुषार्थ का परिणाम नहीं है, और न मैं वेदांती हूँ।
अपितु केवल कृपा तुम्हारी ही, यह तो केवल आपकी कृपा का परिणाम है। आप तो कृपानंद संदोह हैं, इसीलिए आपने कृपा करके भरत को अपने से अभिन्न बना लिया है। मैं तो अपनी विशेषता का नहीं, अपितु आपकी कृपा का अनुभव कर रहा हूँ। प्रभु ने संत के गुण तथा असंत के दोषों का वर्णन किया और इसके पश्चात प्रभु ने एक अनोखी पंक्ति कह दी। भगवान श्री राम ने कहा कि भरत, वस्तुतः सत्य तो यह है कि गुण और दोष दोनों में कोई भिन्नता नहीं है, पर यह जो दोष और गुण में भिन्नता की प्रतीति हो रही है, यह माया के कारण है। अगर तत्वतः कोई देखेगा तो इसमें भेद का अभाव है। सुनहु तात मायाकृत गुण अरु दोष अनेक, गुण यह उभयन देखियहि देखहि सो अविवेक। आश्चर्य होता है कि भगवान श्री राम पहले तो गुण और दोषों का वर्णन करें और फिर उसके साथ यह भी कह दें कि गुण तथा दोष में कोई भिन्नता ही नहीं है। लगता है कि ये बातें परस्पर विरोधी हैं, पर वस्तुतः यही साधना का श्रेष्ठतम क्रम है। इसका सरल सा तात्पर्य यह है कि प्रारंभ में जब साधक चलेगा तो वह दोष और गुण को भिन्न मानकर चलेगा और चलना भी चाहिए, क्योंकि दोष और गुण को जानने के पीछे भी एक उद्देश्य होना चाहिए। मुझे स्मरण आता है कि हिंदू विश्वविद्यालय में मैं इस पंक्ति सपने हूँ नहीं देखई पर दोषा की व्याख्या कर रहा था, तो वहाँ पर संस्कृत के एक बहुत बड़े विद्वान ने मुझसे कहा कि देखिए, आपने भले ही कुछ कहा हो, पर पंडित शब्द की व्याख्या शास्त्र में वही की गई है कि पंडितो दोषज्ञ, जो दोष को जानता है वही पंडित है। इसीलिए अगर दोष नहीं जानेगा तो पंडित कैसा। मैंने उनसे विनम्रता से निवेदन किया कि हाँ, शास्त्र में यह तो लिखा हुआ है कि पंडित वह है जो दोष को जाने, पर दूसरे का दोष जाने या अपने दोष जाने, इसमें तो अंतर करना पड़ेगा ना। अगर दूसरे के दोष जानना पंडिता है तो इस पांडित्य को दूर से ही नमस्कार। अगर पांडित्य के कारण हमें अपना दोष अधिक से अधिक दिखाई देने लगे तो वस्तुतः यह पांडित्य का सर्वश्रेष्ठ सदुपयोग है। परंतु दोष दर्शन की सबसे बड़ी समस्या यही है कि व्यक्ति को दोष बहुधा दूसरों में ही दिखाई देता है, अपने में नहीं, और इसीलिए दोषों के निराकरण की वृत्ति भी उत्पन्न नहीं होती। गुणों के संदर्भ में भी यही समस्या है, क्योंकि व्यक्ति जब स्वयं में गुण देखता है तो गुणाभिमान उत्पन्न होता है, मैं गुणवान हूँ ऐसा गर्व उत्पन्न होता है। अगर व्यक्ति दूसरों में गुण देखे और उसे देखने के बाद यदि व्यक्ति में उस गुण को ग्रहण करने की वृत्ति उत्पन्न हो तब तो उसकी सार्थकता है, पर अगर गुण को ग्रहण करने की वृत्ति के स्थान पर केवल गुणों को नमन करने की वृत्ति हो तो उसकी बहुत सार्थकता नहीं है।
लेकिन होता बहुधा यही है। इसीलिए साधना के प्रारंभ में दोष तथा गुण को अलग मानकर ही हम साधना का श्री गणेश करें। रामायण में इसे सूत्र के रूप में किस प्रकार प्रस्तुत किया गया है, आइए उस पर कुछ विचार करें। साधारण दृष्टांत के रूप में हम यूँ कह सकते हैं कि जैसे एक चित्रकार के पास रंग होते हैं और एक तुलिका होती है, जिसके द्वारा वह चित्र का निर्माण करता है। उसी रंग तथा तुलिका से वह श्री राम की आकृति का चित्रण करता है तथा उन्हीं से रावण का चित्र भी हमारे सामने रख देता है। हम श्री राम का चित्र देखते हैं तो नमन करते हैं और रावण के चित्र को घृणा की दृष्टि से देखते हैं या फिर उसे जलाने की भी चेष्टा की जाती है। अगर गहराई से विचार करके देखें तो वस्तुतः दोनों में रंग एक ही है, तुलिका भी एक ही है, पर उन दोनों के द्वारा जो निर्माण सामने आता है केवल उसी में भिन्नता है। भगवान राम का संकेत मानो यह था कि यह भिन्नता अंत में परिवर्तित होनी चाहिए और परिवर्तित होने का अभिप्राय यह है कि हम केवल गुणों को ही ग्रहण करें तथा दोषों का त्याग करें। यद्यपि विचार करके देखें तो यह असंभव सा लगता है और जब रामचरितमानस में इसका एक दर्शन प्रस्तुत किया गया और उस प्रस्तुति का दार्शनिक पक्ष यही है कि हमारी यह जो वृत्ति है स्वयं में गुण देखना तथा दूसरों में दोष देखना, बस इस वृत्ति को ही उलट दें। इसका अभिप्राय है कि अगर संपूर्ण सृष्टि के मूल में एक ब्रह्म तत्व ही है, उसी से जिस सृष्टि का निर्माण हुआ है उसमें कहाँ गुण और कहाँ दोष, क्योंकि मात्र ब्रह्म ही ब्रह्म सर्वत्र व्याप्त है। इसीलिए रामचरितमानस में यह कहा गया कि गुण भी देखिए और दोष भी देखिए, पर किसका देखिए। इसका स्पष्टीकरण करते हुए कहा गया कि गुण तुम्हार समुझई निज दोषा, जेहि सब भांति तुम्हार भरोसा, राम भगत प्रिय लागहि जेहि, तेहि उर बसहु सहित वैदेही। यह पंक्ति भी महर्षि वाल्मीकि ने ही कही है। दोषों के निराकरण के बाद अंतःकरण में ईश्वर के निवास की जो स्थिति आती है, उस साधना का क्रम क्या है तथा कैसे हम इन दोषों का निराकरण करें, इसकी चर्चा हम कल से प्रारंभ करेंगे। नारायण नारायण।